Hello everyone, welcome to the channel and in this video we will discuss the glossary of lesson 5. So let's start our class. और सबसे पहले जो फर्स्ट glossary वर्ड है that is budget. तो हमें पहले पता होना चाहिए कि budget का मीनिंग क्या होता है। अब budget is a spending plan for your company that is based on its income and expenses. जो budget है उसको हम एक plan मानते हैं, एक योजना मानते हैं जिसमें हम किसी कंपनी के लिए जितने भी एक्सपेंस किए जाते हैं उसका यहाँ पर अनुमान लगाते हैं। और ये किसके ऊपर बेस्ड होता है? ये हमारे इनकम मीन्स आय और एक्सपेंस मीन्स मतलब व्यय, तो ये हमारे आय और व्यय के ऊपर बेस्ड रहता है किसी भी कंपनी के लिए। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है यहाँ पर कि ये जो है किस तरीके से निर्धारित किया जाता है। मान लो किसी भी कंपनी में जितने उनके पास में कैपिटल है वो जितनी मात्रा में अवेलेबल है उनके पास में उपलब्ध है उसके ऊपर इसको निर्धारित किया जाता है। जैसे कि जब जो भी स्पेंडिंग किया जाता है अमाउंट को तो उसका जब अनुमान लगाना हो, एस्टिमेट करना हो तब, and assists you in forecasting revenue. और जब रेवेन्यू का जब पूर्वानुमान लगाया जाता है, फोरकास्टिंग की जाती है, तो वहाँ पर इसका अनुमान लगाया जाता है। जैसे कि एक नॉर्मल लाइफ की भी बात करें तो अगर हमें किसी चीज़ को परचेज़ करना है तो हम वहाँ पर अनुमान लगाते हैं कि हमारे पास में budget कितना है, हम कितने अमाउंट का कोई भी सामान को खरीद सकते हैं। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए मान लो कि हमें मार्केट में जाके किसी सामान को परचेज़ करना है और हमारे पास में वन थाउजेंड रुपीज़ है और हमें उस सामान को वन थाउजेंड के अंडर ही लेना है, मतलब कि एक हज़ार से ज़्यादा अमाउंट हम एक्सपेंस में खर्च नहीं कर सकते। तो वो एक हज़ार क्या है, हमारा budget है जिसके अंडर ही हमें अपने सारे काम को कंप्लीट करना है, उससे ज़्यादा हम एक्सपेंस नहीं कर सकते। तो ये तो हो जाता है हमारा पर्सनल लाइफ का budget. सेम इसी तरीके से ही कंपनी में भी इस चीज़ को अप्लाई किया जाता है, जहाँ पर budget को निर्धारित किया जाता है और फिर budget के अनुसार ही ये अनुमान लगाया जाता है कि हम किसी भी सामान के ऊपर, किसी भी काम के ऊपर कितना एक्सपेंस कर सके। तो ये पूरा हो गया budget का मीनिंग। एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, budget क्या है? ये एक्सपेंडिंग plan है किसी भी कंपनी के लिए। budget किसी भी कंपनी के लिए एक व्यय की गई योजना है जहां पर जो वो उनके इनकम और एक्सपेंस के ऊपर बेस्ड होता है और उनकी कितनी पास उनके पास में पूंजी निर्धारित करता है, आपके खर्चे का अनुमान लगाता है और साथ ही जो राजस्व है उसका पूर्वानुमान लगाने में ये हेल्प करता है। ये तो हो गया budget के बारे में। और जो budget है वो किसी भी, a budget can assist you in planning your business activities and serving as a yardstick for for establishing financial goals. और इसी के साथ में जो budget है वो एक व्यावसायिक गतिविधि, जो भी बिजनेस के जो एक्टिविटीज़ है उनकी योजना बनाने के लिए या फिर जो फाइनेंशियल जो गोल्स होते हैं उसको स्थापित करने के लिए यहाँ पर एक ये मानदंड के रूप में जो है सहायता करके काम को हेल्प प्रोवाइड करता है इस तरीके से। तो ये होगा budget का मीनिंग। नेक्स्ट glossary वर्ड है management. अब देखो आप जितने भी lesson को रीड करोगे, पढ़ोगे, समझोगे तो आपको हर एक lesson में management की डेफिनेशन दिखाई देगी। तो आप ये कंफ्यूज मत होना कि management का हर जगह अलग अलग तरीके से एक्सप्लेन किया गया है। देखो एक्सप्लेन करने का तरीका कुछ भी हो सकता है, आप किसी भी एक lesson का आप लर्न कर सकते हो, मतलब वही हुआ, बस मेन ये होता है कि हर एक lesson में अलग तरीके से एक्सप्लेन किया जाता है, बट उनका मीनिंग जो है वो सेम ही रहता है।
हमने लेसन नंबर फर्स्ट में भी इसको डिस्कस किया था, सेकंड में भी डिस्कस किया था, इस तरीके से सभी में किया है। अब अब हम इसको फाइव में भी इस चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे management को। तो management को हिंदी में हम प्रबंध कहते हैं। And management is the administration of an organisation. जो management है किसी भी संगठन का एडमिनिस्ट्रेशन मतलब कि एक प्रशासन होता है, चाहे वो एक बिजनेस हो, चाहे वो नॉन प्रॉफिट बिजनेस हो, या फिर कोई सरकार का ही एक भाग क्यों ना हो, एक निकाय क्यों ना हो, चाहे वो गवर्नमेंट बॉडी हो, चाहे नॉन प्रॉफिट बिजनेस हो, चाहे प्रॉफिट वाली बिजनेस हो, सभी में जो है इसको हम एज अ एक प्रशासन के रूप में मानते हैं। किसको मानते हैं? प्रबंध को, क्योंकि प्रबंध तो करना ही पड़ेगा, अदरवाइज बिजनेस को हम किस तरीके से कंट्रोल कर पाएंगे। देन इसके बाद में it is an art and science of managing a company resources. और इसी के साथ में जो management है उसके द्वारा ही किसी भी कंपनी के पास में जो रिसोर्सेज रहते हैं, जो संसाधन रहते हैं, उनके मैनेजिंग का काम, उनके प्रबंध का काम किया जाता है। ये हो जाता है management का काम। लगभग सेम मीनिंग ही वही है, management का काम ही होता है प्रबंध करना, सभी चीज़ों को देख रेख करना, कंट्रोल करना, डिसीजन लेना और फ्यूचर को लेके जो भी काम किए जाते हैं वो सारा। तो काफ़ी सारा काम रहता है management का। आ, इसके बाद में नेक्स्ट है manager. अब manager एक पर्सन है जो कि management के काम को कंप्लीट करते हैं। जैसा आपने सुना होगा ना, इस कंपनी में वो manager है, तो उनका काम क्या रहता है वो यहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा। अब manager is someone who is in charge of supervising and motivating employee as well as directing an organisation progress. जो प्रबंधक है, जो ये पर्सन है, वो एक व्यक्ति होता है जो कि कर्मचारियों की देखरेख करता है, उनको प्रेरित करता है, टाइम टू टाइम उनको मोटिवेट करने का काम करता है। और साथ साथ ही ये काम तो किया ही जाता है, जैसे सुपरवाइजिंग का, मोटिवेटिंग का, इसके साथ साथ ही डायरेक्टिंग का भी काम किया जाता है manager के द्वारा। इसके बाद में है अब manager is someone who is in charge of customer service. अब देखो manager के काम सिर्फ ये नहीं है कि एक दो काम को बता देंगे और वो खत्म हो जाएगा manager का काम। manager के काम बहुत ज़्यादा होते हैं और डिपेंड करते हैं कुछ कंपनी के ऊपर भी, कुछ काम के ऊपर भी। और इसी के साथ में और क्या है, जैसे कस्टमर से बात करना, कस्टमर के जो कंप्लेन आ गए हैं या कस्टमर से रिलेटेड जो भी आ, काम है वो सारे भी manager के द्वारा किए जाते हैं। जैसे कस्टमर सर्विस हो गया, हैंडल करना कस्टमर को, अगर कस्टमर ने कोई भी कंप्लेन कर दिया है किसी भी चीज़ को लेकर, उसको भी हैंडल करना, ये सारे काम जो है एक प्रबंधक के द्वारा किया जाता है। तो प्रबंधक के लिए क्या है, अपने कर्मचारियों के लिए या उनके जो अधिकारियों है इनके साथ में जो भी गोल्स होते हैं उसको वो आपस में साझा करते हैं। ये हो जाता है पूरे manager का काम। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या है, उद्देश्य। जब हम किसी चीज़ को लेकर अपना उद्देश्य सोचते हैं, योजना बनाते हैं। It is the management team और सिस्टम प्राइमरी गोल्स। ये क्या है, ये एक अनौपचारिक नियोजन उपकरण के रूप में माना जाता है। मतलब कि ये प्रबंध का एक टीम है या सिस्टम का पूरा जो है सबसे प्राइमरी गोल माना जाता है, सबसे प्राथमिक लक्ष्य माना जाता है। These objectives guide an organisation management action, decision and regulation. यहाँ पर कह रहे हैं कि ये जो उद्देश्य होते हैं ये किसी भी संगठन के अंदर, किसी भी संस्था के अंदर जो प्रबंध के जो कार्य हैं, उनके जो डिसीजन वाले काम है या उनके जो रेगुलेशन वाले काम है, इन सभी का मार्गदर्शन करते हैं, इन सभी को एक ऑब्जेक्टिव गाइड के तौर पर काम करते हैं।
इसके बाद में कहा गया है कि managers frequently share goals with employees and executives in order to develop a unified purpose and strategy for the entire organization. और इसी के साथ में पूरे संगठन के लिए जो एक उद्देश्य रहता है, एक रणनीति रहती है, उसको विकसित करने के लिए प्रबंधक हमेशा अपने कर्मचारियों के साथ में, अपने अधिकारियों के साथ में उस लक्ष्य को फुलफिल करने में, अचीव करने में हमेशा मिलजुल कर साझा करते हैं। ये हो गया पूरा इनका मीनिंग। अब नेक्स्ट है plan. जैसे कि हमने इसको बहुत ज़्यादा ही डिस्कस किया इस लेसन में, पूरा लेसन ही planning के ऊपर डिपेंड है। इसका मतलब हो गया योजना बनाना। और it is a formal planning. ये क्या है, एक औपचारिक नियोजन उपकरण के रूप में माना जाता है। यहाँ पर कहा गया है it is a formal planning tool use to design the facility future operations. इसे हम एक औपचारिक नियोजन उपकरण मानते हैं जिसका यूज कब किया जाता है, सुविधा के भविष्य को लेकर, जैसे फ्यूचर को लेकर जो भी हमें ऑपरेशन का काम है, जो भी ऑपरेटिंग का काम है, उसको करने के लिए यहाँ पर किया जाता है। इसी के साथ में ये एक रिटर्न डॉक्यूमेंट्स होता है, लिखित में होता है, जो कि क्या करते हैं, जैसे कि जो हमारे जो भी ऑब्जेक्टिव रहेंगे, जो भी उद्देश्य रहेंगे, लक्ष्य रहेंगे, उनको यहाँ पर वो रेखांकित करते हैं, एक तरीके से बताते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। जैसे कि क्या हम हासिल करने वाले हैं या क्या हम हासिल करने का प्रयास कर रहे हैं, इस तरीके से लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए जो भी हमारे गोल्स हैं उन सभी को अचीव करने के लिए how will we do it, तो उसे हम कैसे करेंगे, ये सारा जो है planning के अंडर आ जाता है। और उसके बाद में planning है। planning के बारे में तो पूरा लेसन ही पूरा हमने डिस्कस किया है, तो आपको अब अच्छे तरीके से आता ही होगा planning का मतलब क्या है। ये एक management का फंक्शन है जो कि जिसके अंदर अपन, जिसके अंदर हम अपने कुछ गोल्स को, कुछ ऑब्जेक्टिव को सेट करते हैं, कुछ हम एक्शन लेते हैं जिसके थ्रू जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव रहते हैं उसको हम यहाँ पर अचीव करते हैं। ये पूरा हो जाता है हमारे planning के अंदर। और इसी के साथ में नियोजन करने के लिए जब हम planning करते हैं तो जो भी हमारे प्रबंधक होते हैं उनको जो उनका करंट इन्वायरमेंटल कंडीशन होता है किसी भी बिजनेस का वो, और उसके साथ में जो फ्यूचर को लेके जो कंडीशन होने वाले जिनकी संभावना है उसको फोरकास्टिंग भी यहाँ पर की जाती है। तो planning के ऊपर तो पूरा चैप्टर ही बेस्ड था, काफ़ी डीपली हमने डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट है फिर पॉलिसी। A policy is a set of rules और guidelines that your organisation and its employ must follow in order to accomplish a specific goals. नीति क्या है, पॉलिसी क्या है? नीति जो है एक नियम या फिर जो हमारे गाइडलाइंस होते हैं उनका एक समूह होता है, एक पूरा उनका रूल्स का सेटअप होता है, पूरा सेट ऑफ रूल्स के होता है जिसका आपके संगठन में, जिसका किसी भी संगठन में या फिर उसके कर्मचारियों को जो भी उनके लक्ष्य है उसको पूरा करने के लिए पालन करना चाहिए, मतलब कि उसको फॉलो करना चाहिए, दैट इज पॉलिसी। इसके बाद में नेक्स्ट है प्रोसीडर, जिसे हम प्रक्रिया कहते हैं। ये भी एक रिटर्न डॉक्यूमेंट होता है, ये भी एक डॉक्यूमेंट के तौर पर माना जाता है, दस्तावेज माना जाता है, जो कि हमारे काम को, क्रिया को निर्धारित करते हैं, दिशा निर्देश देते हैं कि किसी भी व्यावसायिक प्रक्रिया में कौन-कौन से ऐसे एक्टिविटीज़ हैं या कोई भी जो ऑपरेशन का काम है, ऑपरेटिंग का काम है, उसको कैसे किया जाएगा। और यहाँ पर कुछ सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स होते हैं कि कुछ स्टेप्स होते हैं जिसको सीक्वेंस में कंप्लीट किया जाता है। कुछ निर्देश देते हैं यहाँ पर जिसके साथ में जो, जो भी उनके स्टेप्स हैं उनको क्या करने की नीड है, क्या नहीं नीड है, इस तरीके से चीज़ों को हम प्रक्रिया के अंदर शामिल करते हैं। मतलब पूरा एक प्रोसेस के तौर पर चलता है, पूरा एक प्रोसीडर बन जाता है। काम को करते करते सारी चीज़ों को एक्सप्लेन कर दिया जाता है, किसके द्वारा किया जाएगा, किस प्रकार से किया जाएगा, कैसे करना चाहिए, इस तरीके से। उसके बाद में नेक्स्ट है program. Through change a program provide benefit of an organisation. Program के थ्रू देखो क्या होता है कि किसी भी संगठन को बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं। कैसे कैसे बेनिफिट मिलते हैं, जैसे कि uh, जैसे uh, यहाँ पर डिस्कस किया गया इसको, जो प्रोग्राम है वो management को प्रोवाइड करते हैं एक स्ट्रक्चर फ्रेमवर्क, जिससे क्या होता है इनको कोऑर्डिनेट करने में, कम्युनिकेशन करने में, जैसे किसी के साथ में बातचीत हो गया या समन्वय का काम हो गया, इन सभी को लेकर बहुत ज़्यादा हेल्प प्रोवाइड करते हैं। जैसे मैनेज कंट्रोलिंग का काम, ये भी जो भी एक्टिविटीज़ है इन सभी में प्रोग्राम जो है हेल्प करते हैं। मतलब कि सारी चीज़ों को आ, करने में एक तरीके से एक्शन लेने में ये हेल्प करते हैं, पूरा फ्रेमवर्क प्रोवाइड कर देते हैं, जिससे संस्था के जो विज़न है उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी हो जाती है। और साथ में ही जो नियंत्रण किया जाएगा या फिर जो प्रबंध के अंदर जो काम किया जाएगा उसके लिए एक जो एक ढांचा, एक जो संरचित बिल्कुल स्ट्रक्चर वे में एक पूरा जो है फ्रेमवर्क प्रोवाइड कर देता है। और नेक्स्ट है rule. फिर अ rule डिफाइंस और constraints of business aspect and always resolves to true और फॉल्स। देखो नियम क्या है कि नियम किसी भी व्यावसायिक पहलू के अंदर किसी भी चीज़ को डिफाइन करते हैं, परिभाषित करते हैं और कुछ रोक लगाते हैं, कुछ बताते हैं कि क्या करना है क्या नहीं। जैसे rule रेगुलेशन, कुछ rule है जिसका फॉलो करना ही पड़ेगा। अगर कुछ rule है जिसको अगर हम तोड़ते हैं तो उसके फिर अगेंस्ट में कुछ भी खिलाफ में उसके पनिश किया जा सकता है। इस तरीके से rule क्या है, एक निर्धारित चीज़ है जिसका पालन करना जरूरी है। बिजनेस रूल्स क्या होते हैं कि ये हमेशा व्यावसायिक नियमों के अंदर जो भी उनका ऑब्जेक्टिव है व्यावसायिक संस्था के अंदर उस पर जोर दिया जाता है कि हाँ इस चीज़ को करना है, तभी जाके एक प्रभावित, एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली कंट्रोल किया जा सकता है संस्था के अंदर। और बिजनेस rule जो है वो डिस्क्राइब करते हैं ऑर्गेनाइजेशन के ऑपरेशन, डेफिनेशन और एंड कॉन्सेंट्रेट्स को, इस तरीके से वर्णन करते हैं। जो भी उनके बाधाएं आते हैं उन सभी को पहले ही बता देते हैं कि ये इस तरीके से काम को करना है, ये rule है, इसका पालन करना जरूरी है। और रूल्स तो आप सभी जगह देखोगे, चाहे आप स्कूल में आपने देखा होगा, कॉलेजेस में या किसी जॉब प्लेस पे भी देखोगे, तरह तरह के rule नियम जो है वहाँ पर रहते हैं जिसका पालन किया जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट है strategy, जिसे हम हिंदी में कहते हैं रणनीति। A strategy is an action taken by managers to achieve one or more of the organization goals. Strategy है क्या, रणनीति है क्या? किसी भी संगठन के एक या एक से ज़्यादा जो उनके ऑब्जेक्टिव रहते हैं, जो उनके लक्ष्य रहते हैं, उसको अचीव करने के लिए प्रबंधकों के द्वारा इस कार्यवाही को, इस एक्टिविटी को कंप्लीट किया जाता है। और जो strategy है इसको हम एक जनरल, एक एक सामान्य तौर पर भविष्य में जो भी एक स्थिति आ सकती है उसको प्राप्त करने के लिए जो तरह तरह के जो घटना होते रहते हैं उन सभी को भी एक स्थापित करने के लिए दिशा निर्देश जो है वो प्रदान करते हैं। और इसकी एक डिटेल में strategy planning process yield strategy, और ये बता रहे हैं कि जो एक बिल्कुल डिटेल में जो रणनीति है उसकी योजना प्रक्रिया जो है रणनीति उत्पन्न करती है। ये पूरा इसके बारे में एक्सप्लेनेशन हो गया। इसी के साथ में पूरा कंप्लीट हो गया, शॉर्ट में ही था, ज़्यादा लेंथ ही नहीं था। आई होप सारे मीनिंग आपको समझ में आ गए होंगे। इसके जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है इसके फर्दर भी अगर आपको कोई भी आ, लगता है कि इस चीज़ को ऐसे भी एक्सप्लेन किया जा सकता है, मतलब अपने तरीके से, तो आप उसको वैसे भी कर सकते हो। और glossary को आप सभी लेसन के ज़रूर से रीड कर लेना, क्योंकि यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन आ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपसे पूछ लेंगे डिफाइन rule, या आ, या फिर इस तरीके से पूछ लेंगे व्हाट इज़ प्रोग्राम, तो इस तरीके से कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में। तो इन सभी को आप ज़रूर से कर लेना सभी लेसन के। और इसके रिगार्डिंग अगर कोई भी डाउट हो तो आप मुझे बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। और अगर video पसंद आए, क्लासेस पसंद आए तो please like and share and also subscribe our YouTube channel for more videos. और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, तो आप वहां से जाके ज़रूर से डाउनलोड कर लेना। सारे नोट्स भी आपको वहीं पर मिल जाएंगे, तो आप वहां से जाके डाउनलोड कर लेना। इस video में बस इतना ही। Thank you so much, thanks for watching.